देखिए, इस वीडियो में हम $lookup Operator के बारे में पढ़ेंगे। $lookup Operator कहाँ यूज होता है मैं आपको बता दूं। $lookup Operator यूज होता है ज्वाइन करने में। अब ज्वाइन क्या होता है, एक मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूं कि ज्वाइन का मतलब क्या है। ठीक है, बचपन में हम एसक्यूएल करते थे, उसके एग्जांपल से मैं आपको बताऊंगा। कस्टमर ले लेते हैं और ऑर्डर ले लेते हैं। ठीक है, कस्टमर की आईडी है, कस्टमर का नेम है, ऑर्डर की क्या है, आईडी है, और यहाँ पे क्या है कि प्रोडक्ट जो भी उसने खरीदा है, और यहाँ पे उसकी तीसरी फील्ड है ऑर्डर में कस्टमर आईडी, सीआईडी। ठीक है भाई, अच्छा ठीक है भाई। पहला बंदा है राम, उसकी आईडी वन है। दूसरा बंदा है रोहित, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तीसरा बंदा है अक्षित, बहुत अच्छी बात। अच्छा, फिर ऑर्डर, ऑर्डर में डाल देते हैं वन टू थ्री। ठीक है भाई। पहला ऑर्डर मान लीजिए उसने खरीद लिया है क्या, फोन खरीद लिया है। किसने खरीदा है, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ कस्टमर आईडी वन, देख रहे हो, राम ने खरीदा है। ठीक है, अच्छा फिर बॉल, बॉल खरीदी किसी ने, किसने खरीदी, रोहित ने खरीदी है भाई। अच्छा, तो रोहित ने खरीदी, तो यहाँ पे मैं दो डाल देता हूँ। ठीक है, खास आपके लिए कंफ्यूजन ना हो आपको, तो मैं यहाँ पे ना ऐसे डाल देता हूँ, है ना, इसकी ग्यारह आईडी, इसकी बारह आईडी, इसकी तेरह, ग्यारह बारह। ठीक है, फिर तीसरा ऑर्डर आया भाई किसी का, किसी ने बैट खरीदा है, बैट, और उसकी आईडी क्या है, अक्षित नहीं है, उसकी आईडी है हंड्रेड, है ना, इसमें है ही नहीं, हमें पता ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अब मैंने आपसे कहा कि भाई ऑर्डर इन दोनों को ज्वाइन कर दो भाई, ज्वाइन कर दो। ठीक है, मैं ना अब इन दोनों को ज्वाइन करके एक फोटो चाहता हूं। कैसी फोटो होगी वो, देखो ऐसी होगी। मैं क्या चाहता हूं, कस्टमर को ज्वाइन कर दो, कस्टमर को ज्वाइन कर दो ऑर्डर में। ठीक है भाई, कैसे करेंगे, देखो फोटो क्या हो जाएगी, फोटो कस्टमर की आईडी पहले तो ग्यारह बारह तेरह, ठीक है, और फिर नाम आएगा, नेम राम, अक्षित, अक्षित नहीं रोहित, एंड then अक्षित। ठीक है, फिर क्या आएगा, फिर आएगा इसका ऑर्डर, राम ने क्या ऑर्डर किया था ऐसे। ठीक है, तो यहां से क्या आ जाएगा, यहां से ऑर्डर टेबल स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, एक, ठीक है, राम ने क्या खरीदा था, फोन खरीदा था एक, और उसका नाम क्या था, फोन। ठीक है, और रोहित ने क्या खरीदा था, रोहित ने ये बॉल खरीदी थी, यहाँ पे लिखा हुआ है ना। ठीक है, तो उसने बॉल खरीदी थी, बॉल खरीद ली भाई, बहुत बढ़िया। अक्षित ने कुछ नहीं खरीदी, तो यहाँ पे क्या जाए, कुछ भी नहीं आएगा, नल नल पड़ा होगा। ठीक है, यहाँ पे कुछ भी दे सकते हैं नाम, ठीक है ना, क्या दे सकते हैं, ऑर्डर आईडी, और यहाँ पे क्या दे सकते हैं, ऑर्डर इन प्रोडक्ट, ऐसे कुछ भी। ठीक है, ये क्या है, ये हमने ज्वाइन किया, इसको ज्वाइन बोलते हैं कि हमने एक ही फोटो में सब देख लिया। अच्छा, अब दुनिया में चार तरह के ज्वाइन होते हैं, एक दो तीन चार। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से, कान खोल कर। दुनिया में चार तरह के ज्वाइन होते हैं। एक तो होता है inner join, ठीक है भाई, एक होता है लेफ्ट आउटर ज्वाइन, तीसरा होता है right outer join, एंड चौथा होता है full outer join. ठीक है भाई, inner join, left outer join, right outer join, full outer join. अब ध्यान से देखिए, ये जो हुआ है ना, ये, ये है लेफ्ट आउटर ज्वाइन। ऐसा क्यों? कस्टमर लेफ्ट में, कस्टमर लेफ्ट में, ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। कस्टमर ज्वाइन ऑर्डर किया मैंने और वो भी रिजल्ट आ गया है, वो भी रिजल्ट आ गया है लेफ्ट में से उठकर, जिसमें राइट का कोई मैच नहीं है। देख रहे हो ना, अक्षित भी आ गया, अक्षित का कोई ऑर्डर नहीं है लेकिन आ गया, ठीक है। ये क्या है? Left outer join. Left right outer join क्या होता? अक्षित ना आके, अक्षित ना आके यहाँ पर बैट और हंड्रेड आ जाता, समझ रहे हो, ये रो आ जाती, बैट आ जाता जिसका कोई कस्टमर नहीं है, ठीक है। वो क्या होता? right outer join, ठीक है, राइट के सारे आ रहे हैं। इनर में होता कि सारे मैच ही आ रहे हैं, अक्षित भी नहीं आता और ना ही बैट आता, सारे मैच्ड। सही है कि राम का भी एक ऑर्डर है, ठीक है, ये आ जाओ, रोहित का भी एक ऑर्डर है, ये आ जाओ, बस सारे match. Full outer, full outer क्या है? सारे आओ भाई, सारे आओ, अक्षित भी आएगा, अक्षित भी आएगा और बैट भी आएगा, ठीक है। मैच वाले तो आएंगे, राम आएगा, रोहित आएगा विद देयर ऑर्डर, लेकिन अक्षित भी आएगा, अक्षित के सामने नल होगा, और फिर बैट भी आएगा और बैट के सामने भी नल होगा। ये क्या है? full outer join, ठीक है। वीडियो दोबारा से देखिएगा अगर समझ नहीं आया, ठीक है ना, ठीक है। अभी हमने ज्वाइन तो पढ़ लिया है, अब बोल रहा है ध्यान, अब समझ आएगा सब कुछ। Lookup is an aggregation pipeline, ठीक है, इतना समझ आ गया कि हाँ हम बचपन में Aggregation Pipeline पढ़ते थे, उसमें यूज होगा $lookup, ठीक है भाई। That allows you to perform a left outer join between two collection. अच्छा, $lookup जो है ना वो लेफ्ट आउटर ज्वाइन को अचीव करने में यूज होगा, समझ रहे बात को? लेफ्ट आउटर ज्वाइन क्या होता था भाई? मैचिंग वाले तो आ ही जाएं, लेफ्ट में से जो मैच नहीं हो रहे हैं वो भी आ जाएं, ये है लेफ्ट आउटर ज्वाइन, ठीक है भाई। सिंटेक्स आपके सामने, db dot collection dot aggregate. Aggregate में क्या होता है? लिस्ट जाती है जिसमें हम क्या देते हैं? कॉमा सेपरेटेड एग्रीगेशन स्टेजेस। अच्छा, यहाँ पर एग्रीगेशन स्टेज क्या है भाई? $lookup है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कॉमा सेपरेटेड देते हैं, यहाँ पे एक ही लिखा हुआ है $lookup. अच्छा, अब $lookup क्या करता है? हमें पता है लेफ्ट आउटर ज्वाइन करता है। लेफ्ट आउटर ज्वाइन का क्या मतलब है? लेफ्ट आउटर ज्वाइन का मतलब है कि भैया लेफ्ट वाले में से सारी रोज उठ जाएंगी, ठीक है, सारी रोज उठ जाएंगी लेफ्ट वाले में से, चाहे मैच हो रही हो या नहीं हो रही हो, ठीक है। अब $lookup का ढांचा कैसे होता है? एक जेसन दी हुई है मैंने $lookup के सामने जिसमें चार फील्ड्स हैं, from, local field, foreign field and as. तो यहां पर देखेगा कस्टमर और ऑर्डर का अगर मैं $lookup में इस्तेमाल करूं तो कैसे कर पाऊंगा? db dot customer dot aggregate, ठीक है, एग्रीगेट लिख दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। उसमें क्या आती है? उसमें जाती है भाई लिस्ट जाती है, लिस्ट, ठीक है, लिस्ट, ठीक है। उसमें क्या जाते हैं? कॉमा सेपरेटेड जाते हैं स्टेजेस, ठीक है। अभी फिलहाल सिर्फ $lookup है, ठीक है, डॉलर $lookup, ठीक है। इसका मैंने आपको सिंटेक्स बता दिया था, चार फील्ड्स होती हैं, चार फील्ड्स, ठीक है, चार फील्ड। पहली फील्ड क्या होगी? फ्रॉम। दूसरी क्या है? Local field, foreign field, as.
From local field, local field then foreign field, ठीक है। मेरी सुंदर राइटिंग देखकर घबराना नहीं है। एंड then as, मन की आंखों से देखो यहाँ पे, ठीक है ना, फ्रॉम लिखा है, फ्रॉम, ठीक है, from local field foreign field as. From का मतलब क्या है, किससे ज्वाइन करना है भाई कस्टमर को, कस्टमर को किससे ज्वाइन करने आए हो यहाँ, ऑर्डर से। लोकल फील्ड क्या है भाई, local field, local field customer में लोकल फील्ड क्या है जो कि मैच्ड होगी ऑर्डर से, भाई आईडी, गुस्सा मत करो, आईडी है। फॉरेन फील्ड भाई, अ, अच्छा कस्टमर है, फॉरेन जो कलेक्शन है वो क्या था, ऑर्डर था। अच्छा फॉरेन ऑर्डर में जो मैच होगी आईडी वो क्या है, जो मैच होगी फील्ड वो क्या है, कस्टमर आईडी, कस्टमर आईडी भाई। एज, एज का मतलब क्या है, नई फील्ड का नाम, नई फील्ड का नाम, new field name, new field name. तो क्या होगा, अब देखिए यहाँ तो मैंने टेबल लिखे हुए हैं एसक्यूएल की भाषा में, मन की आंखों से देखो ये जेसन है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक नई फील्ड आ जाएगी, न्यू फील्ड नेम, ठीक है, या फिर उसको बोल देते हैं यहाँ पर ऑर्डर। तो मन की आंखों से अगर देखेंगे आप तो यहाँ पर ऑर्डर फील्ड आ जाएगी जिसमें राम की ऑर्डर डिटेल पूरी की पूरी जेसन लिखी हुई होगी यहाँ पे, ठीक है। फिर रोहित की भी आ जाएगी क्योंकि लेफ्ट आउटर ज्वाइन है, यहाँ पर अक्षित के सामने कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। बहुत अच्छी बात है। स्टार्ट करते हैं, मोंगो शेल खोल लीजिए, मोंगो शेल खोल लेते हैं और स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं शो कलेक्शंस कर देता हूँ खास आपके लिए, कस्टमर एंड ऑर्डर्स, ठीक है, डीबी डॉट कस्ट डॉट फाइंड कर देता हूँ, ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। DB dot orders dot find कर लेते हैं, बहुत अच्छी बात है। अब देखिएगा फिर से कर लेते हैं ना, customer dot find orders dot find. अब देखिएगा यहाँ पर जॉन की एक आईडी है, कोई दिक्कत नहीं है, एमिली की भी एक आईडी है 102, जेन की भी एक आईडी है 104। अच्छा अब यहाँ पे तीन ऑर्डर्स लिखे हुए हैं, ऑर्डर की एक आईडी है, ऑर्डर नंबर है और कस्टमर आईडी है। अच्छा यार ये कस्टमर आईडी का मतलब क्या है, इस कस्टमर आईडी का मतलब है किसने ऑर्डर किया था, अच्छा जॉन ने किया था क्योंकि जॉन की आईडी 101 है, ठीक है। दूसरा ऑर्डर 102 है, अच्छा ये एमिली ने किया था क्योंकि इसकी आईडी क्या है 102, ये जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं अपनी आंखों से, सुंदर आंखों से देख पा रहा हूं, मैं अंधा नहीं हूं मैं। अच्छा फिर क्या है, ऑर्डर तीसरा है, अच्छा इसकी कस्टमर आईडी क्या है 103 है, लेकिन यार 103 यहाँ पर है ही नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, घबराते नहीं है। अच्छा मैं क्या चाहता हूं, मैं एक कलेक्शन चाहता हूं, एक ही फोटो में, एक ही फोटो में सब चाहता हूं मैं कि भाई कस्टमर में यहाँ पे कोमा सेपरेटेड ऑर्डर डिटेल्स आ जाएं सारी की सारी। तो मैं करूंगा DB dot C U S T dot aggregate, aggregate, ठीक है। एग्रीगेट में क्या करते हैं, लिस्ट देते हैं, लिस्ट में क्या होता है, कोमा सेपरेटेड स्टेजेस होती हैं, हमें स्टेज क्या करना है, $lookup, ठीक है, $lookup, $lookup में क्या जाती हैं, चार चीजें जाती हैं, फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब क्या है, किससे आपको करना है ज्वाइन। अच्छा, कस्टमर को ज्वाइन कर रहे हैं ऑर्डर्स के साथ, ठीक है। लोकल फील्ड, भाई लोकल फील्ड का मतलब क्या है भाई, करंट कलेक्शन में आप हो ना, कस्टमर्स में हो आप, ठीक है, कस्टमर में हो ना, कस्टमर में लोकल फील्ड का नाम क्या है जो कि मैच होगी फॉरेन कलेक्शन, फॉरेन यानी कि दूसरा, अच्छा ठीक है, क्या है अंडरस्कोर आईडी, अंडरस्कोर आईडी, ठीक है। फिर क्या है फॉरेन फील्ड, फॉरेन फील्ड, ठीक है, फॉरेन फील्ड लिख दी मैंने, क्या यानी कि फॉरेन कलेक्शन में उस फील्ड का नाम क्या है, कस्टमर आईडी है, ठीक है। फिर एज, एज यानी कि यहाँ पे जो एक फील्ड आएगी ना एक्स्ट्रा, उसका नाम क्या रखना है आपको, सुंदर सा नाम बताइए, क्या लिख देते हैं, ऑर्डर डिटेल, ऑर्डर डिटेल, ठीक है, एंटर किया मैंने। अच्छा कुछ गड़बड़ हो गई है लगता है, एग्रीगेट की स्पेलिंग गलत हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है, एग्रीगेट आ गया भाई, देखो गड़बड़ हो गई है यहाँ पे, फॉरेन फील्ड जो है वो क्या है, अंडरस्कोर आईडी है, ठीक है। अब देखेगा, ध्यान से देखेगा, फोटो क्लियर कर देते हैं एक बार फिर से, कस्टमर निकाला खास आपके लिए, फिर से ऑर्डर्स निकाला खास आपके लिए, और फिर एग्रीगेट करते हैं खास आपके लिए प्रिटी करके, ठीक है। अब देखिएगा जॉन डो, यार जॉन डो, ठीक है, उसके साथ ना एक और फील्ड आ गया ऑर्डर डिटेल, और ऑर्डर आ गया ये देखो, ठीक है। ऐसे ही देखो एमिली के सामने, एमिली के सामने, ठीक है, एक ऑर्डर डिटेल नामक फील्ड ऐड हो गई है जहां पर ये ऑर्डर उसका आ गया है। अब सिंस जेन का कोई ऑर्डर ही नहीं था तो क्या है, एम्प्टी लिस्ट आई है, ठीक है। एम्प्टी लिस्ट क्यों है भाई, ये कोई बताएगा लिस्ट क्यों है? क्योंकि भाई हो सकता है ना कि भाई देखिए जे जॉन के कई सारे ऑर्डर हों, तो यहाँ पे कॉमा सेपरेटेड आ जाते, फिलहाल एक ही है। अच्छा तो यहाँ पे देखो क्या हुआ है, लेफ्ट आउटर ज्वाइन हुआ है, लेफ्ट के सारे आ गए है ना, लेफ्ट के सारे आ गए, चाहे चाहे मैचिंग हो या ना हो, समझ रहे हैं, ठीक है। तो $lookup Operator हमने पढ़ लिया। अब right outer join उसका उल्टा जाएगा, यहाँ पे क्या लिख देंगे, ऑर्डर्स लिख देंगे ना, डीबी डॉट ऑर्डर्स, और फिर यहाँ अंदर लिख देंगे कि हाँ भाई फॉरेन क्या है हमारा, कस्टमर है, ठीक है, तो वो हो जाएगा क्या, right outer join. Inner join, inner join के लिए हमें कंडीशन लगानी पड़ेगी। inner join में यहाँ पे हम कंडीशन लगा सकते हैं, देखेगा $lookup के बाद एक कंडीशन लग जाएगी क्या, कि ऑर्डर डिटेल जो है ना वो एम्प्टी ना हो, ठीक है। अब तो ये खेलना है आपके लिए, खास आपके लिए ये क्या है, होमवर्क की लेफ्ट आउटर ज्वाइन हमने कर लिया, right outer join मैंने आपको बता दिया है, इनको स्विच कर दोगे तो right outer join भी आ जाएगा। inner join के लिए खास आपको करना है, मैंने आपको हिंट दे दिया है कि यहाँ पे कंडीशन लग जाएगी, यहाँ पे क्या एग्रीगेशन है ना, $lookup के बाद एक मैच ऑपरेटर इस्तेमाल हो जाएगा कॉमा सेपरेटेड, जहां पे मैं क्या लिख दूंगा, order detail not equal to empty list, तो inner join हो जाएगा, ठीक है। और आउटर ज्वाइन भी है, ठीक है ना, full outer join जिसमें सारी डिटेल्स आती हैं, क्या मैच्ड वाले तो आएंगे, अनमैच्ड वाले भी आएंगे, लेफ्ट से भी और राइट से भी, तो वो भी खुद आपको स्वयं करना है, ठीक है। तीन तो मैंने यही बता दिए, left outer join, right outer join, inner join, लेकिन जो full outer join होगा ना वो सिंपली ऐसे नहीं होगा, ठीक है, उसमें आपको कोड लिखना पड़ेगा, कोड पूरा, क्योंकि ये जावा स्क्रिप्ट बेस्ड है हमारी शेल, तो यहाँ पे हम जावा स्क्रिप्ट भी लिख सकते हैं, उसके लिए आपको जावा स्क्रिप्ट लिखनी पड़ेगी, उसका भी हिंट दे देता हूँ। आप लेफ्ट आउटर ज्वाइन निकालिए, right outer join निकालिए, ठीक है, आपके पास क्या आ जाएगा, ये सारे आ जाएंगे लेफ्ट आउटर ज्वाइन में, ये सारे आ जाएंगे right outer join में, बस इनको कंबाइन कर दीजिए और देख लीजिए क्या देखना है, कॉमन वाले हटा देना है, कॉमन वाले यानी कि अब देखो ये तीन हो गए, ये तीन हो गए, छह हो जाएंगे अगर कंबाइन कर देंगे, समझ रहे हो ना, यानी कि ये और इसका उल्टा ऑपोजिट right outer join, छह हो गए, तो छह और थोड़ी ना होंगे टोटल, टोटल कितने होंगे, एक दो तीन, चार, ठीक है। तो उसके लिए हमें डुप्लीकेट हटाने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने $lookup Operator पढ़ लिया, बहुत अच्छी बात। वीडियो समाप्त। नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इस कार्ड पर मिल जाएगी।